कि अब अप्को बताने वाले हैं कि आप क्लोन बॉट कैसे बना सब्सक् effectivement करके आप जिडी टॉत लिंख् just गूगल ड्राइब लिंख्श राइब लिंख्वेग रिब्स निक और अपनी जॉगल ऑट के अंदर अपने ड्राइब भी उज्ट कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको वीडियो के description में आना है, वीडियो के description में आपको यह requirements देखनी होगी, और सबसे पहले आपको यह repo link open करना है, इस repo link को अपने browser में आपको open करना होगा, इसके बाद आपको यहापकर 15 seconds का wait करना है, 15 seconds का timer पूरा हो जाने के बाद आपको यह जो यहाँ पे pink पटन देख रहा है get link आपको इसके उपर click करना है और यहाँ पे हमारी repo open हो चुकी है इसके बाद आपको इस page को desktop site में open करना है और यहाँ पे आपके पास github पे account होना चाहिए अगर आपके पास github पे account नहीं है तो आप हमारी description में दीवी वीडियो को देखके github पे account create कर सकते है उसके बाद आपको ऐसे करके इसके फोक करना है repo को अपने account के अंदर इसके बाद आपको इस website को normal कर लेना है हम यहाँ पर अपनी website पर अपनी repo के पास चले जाते है इसके बाद आपको एक कुछ credentials.json file create करनी होगी जो कि आपको google cloud console से create करनी होगी तो चलिए फिर करते हैं तो सबसे पहले आपको अपना browser open करना है और एक new tab के अंदर आपको search करना है cloud console google cloud console इसके बाद आपको इसके अंदर project create करना होगा अगर आपके पास project पहले से created नहीं है तो आप यहाँ पे पहले से project create कर ले मैंने यहाँ पे पहले से project create करा हुआ है इसके बाद । आपको API and services पर जाना है और आपको सबसे पहले क्लिक कर देना है इसके बाद सबसे पहले आपको अपने अयप को यहां पर name देना होगा तो आप यहां को भी name दे सकते हैं मैं यहां पर clone what nam दे जेता हूं इसके बाद आपको यहां पर नीचे इसमें support email डालना होगा इसके बाद आप इस e-mail को यहां पर copy kalau और आपको नीचे भी यह email डालना है तो मैं हाप यह से copy कर लेता हूँ अपनी email को copy करने के बाद आपको नीचे आना है नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर developer contact information के अंदर इस email को यहाँ पर एंटर कर देना है एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर save and continue पर क्लिक करना है इसके बाद आपको नीचे आना और again save and continue पर क्लिक करना है अगेन आपको save and continue पर क्लिक करना है फिर उसके बाद आपको यहाँ पर back to dashboard पर क्लिक करना है इसके बाद आपको यहाँ पर publish app पर क्लिक करना है अपने एप को पब्लिक करना है और आप इसे कंफर्म कर दे इसके बाद आपको लाइब्रेरी में जाना है और लाइब्रेरी के जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा Google Drive API हमें यहाँ पर पहले ही थर्ड नमबर पर दिखाई दे रहा है Google Drive API तो हम इसे उपन कर ले रहा है अगर आपको यहाँ पर नहीं पता है तो आपको सर्च बार से सर्च कर सकते है Google Drive API इसके बाद आपको इसे एनेबल कर देना है इसे एनेबल होने में कुछ दिर वेट टाइम लगेगा तो आपको यहाँ कुछ दिर वेट करना है तो हमारी यहाँ पर जो Google Drive API थी वो एनेबल हो चुकी है आप यहाँ पर दे सकते हैं इसके बाद आपको इहाँ पर Credentials टैब में जाना है इसके बाद आपको इहाँ पर Create Credentials पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है Auth Client ID इसके बाद आपको इहाँ पर Application Type में सेलेक्ट करना होगा Desktop App और फिर आपको इहाँ पर Creative को उपर क्लिक कर देना है इसके बाद आपको इस Client ID और Client Secret जो दिखाए देना है आपको इसे डावलोड कर ले रहा है Download JSON पर क्लिक करके हमारी यहाँ पर फाइल डाउनलोड हो चुकी है तो हमने यहाँ पर अपनी Credential.json फाइल क्रीट कर ली है इसके बाद आप अपने File Manager में जाए File Manager में जाने के बाद आपको दिखा देता हूं डाउनलोड के अंतर मेरी फाइल आ चुकी है और आप यहाँ पर एक folder create कर ले YouTube के नाम से ताकि हम चीजों को अच्छे से organize कर पाएं हमें बाद जादर चीज़े ढोड़नी ना पड़े तो हम एक जगए सारी चीजों को collect करके रखेंगे आपको यह client ID जोती हमारी इसे rename करना है और इसे name देना है तो हमारी फाइल यहाँ पर आ चुकी है इसके बाद आपको यहाँ पर termex application इंस्टॉल करनी होगी आपके device के अंदर अगर आपको नहीं पता कि आप termex application कैसे इंस्टॉल करें तो आप हमारी description में दूभी वीडियो को देख सकते हैं इस termex application के नीचे आपको वीडियो का link मिल जाएगा तो मैंने आपने device के अंदर यहाँ पर termex application पहले से इंस्टॉल करी हुई है मैं आपको दिखा देता हूँ यह भी termex application है इसके बाद आपको यहाँ पर comments डाउनलोड करनी होगी यह commands link आपको यह copy करना है और अपने browser के अंदर open करना है ताकि हम इन commands को download कर सके जो commands हमें अपने termex application के अंदर run करनी है और आप इन commands को ज़रूर download करें अगर आप इन commands को download नहीं करते हैं तो फिर आपको problem आएगी आपको यह commands एक एक करके अपने termex application के अंदर run करनी है तो हमारी पहली command है pkg install git और मैंने अपने device के अंदर पहले से pkg install git मैंने अपने git जो package है वो पहले से install करा हुआ है तो मिले कोई यहाँ पर time नहीं लगेगा आपके में थोड़ा सा time लग सकता है यह install होने में तो मेरी जो यहाँ पर पहली command के वो पूरी हो चुगी है इसके बाद मैं अपनी second command यहाँ पर run करूँगा pkg install python 3 इस command को run करके हम अपनी termex application के अंदर python install करेंगे मैंने यहाँ पर python पहले से install की हुई है तो मिले को time नहीं लगेगा आपको यहाँ पर कुछ देर लगेगी python install करने में तो हमारी second command यह पूरी हो चुकी है अब मेरी third command जो कह pkg install r clone आपको इस command को run करना है आपको बस यह सारी commands मैंने दी हुई है description के अदर आपको इन commands को sequence के अदर run करना है अपने सारी जो हमारी confidential files है वो create करने के लिए इसके बाद हमारी fourth command है pkg install update and pkg upgrade pkg upgrade तो हमारी जो fourth command यहाँ पर आप complete होने वाली है और यह हो चुकी है इसके बाद हम अपने fifth command run करेंगे जो कि है r clone config और उसके बाद आपको यहाँ पर एंड टाइप करना है हमारी जोगी sixth command है और एंटर कर देना है इसके बाद आपको यहाँ पर नेम के अदर टाइप करना है जी ड्राइव जो कि मैंने हाँ पर seventh command दी हुई है इसके बाद आपको यहाँ पर 17 एंटर कर रहा है और अगर आपको 17 से काम ने चलता है तो आप एक बार इसके अंदर search कर सकते हैं कि गूगल ड्राइव कहाँ पर लिखा हुआ है तो हमारे आप यहाँ पर दे सकते हैं कि गूगल ड्राइव 17 पर दिया हुआ है तो आपको यहाँ पर 17 एंटर करना है और 17 एंटर करने के बाद आपको एंटर प्रेस कर देना है ये को इसके बाद आपको अगे इंटर प् Letter ब्लाईज करना है इसके बाद आपको स्कॉपस के अंदर 1 टाइब करना है मैं आपको यहाँ पर धिया व्य बदॉआ है नायनथ कमांड तुन डूमारी आपको यहां पर बयुद ऐंप कर दिनद करना है आपको करना हैं एक कुछ है क्ना इसके बादिया और रहे है कि यहां पर इसके बाद आपके ब्राउजर आटोमेंटिक्ली ओपन हो जाएगा आपको फिर यहाँ पे authorize करना है इस application को अपने उस Google account के साथ जिस account के अदर अपने share drive create के होगी है या जिस account को आप use करना चाहते है अपनी files को mirror करने के लिए upload करने के लिए अगर आपका browser अपने आप open नहीं होता है तो आप इस link को आपको यहाँ पर copy कर सकते है और अपने browser के अधर manually open कर सकते है तो मैं आपको manually करके दिखा देता हूँ मैंने link यहाँ पर open किया इसके बाद आपको यहाँ पर अपना Google account चूज करना है अगर अगर इसके बाद आपको यहाँ पर इसे authorize करना था अलाव कर दिया है मैंने इसे इसके बाद आपको यहाँ पर वाइ टाइप करना है अगर आप share drive करना है otherwise आपको no type करना है end type करना है तो मैं आप यहाँ पर अभी इस video के लिए यहां पर करेंगे अपने जेनर के अंदर यहाप हमने अपनी जो रिपोजेटरी थी वो क्लोन कर लिए इसके बाद हम अपनी इस रिपोजेटरी के अंदर एंटर होंगे अपनी cd search x कमांड से जो कि यह हमारी 16th कमांड है तो हमें यहाप अपनी रिपो के अंदर आ चुके हैं इसके बाद आपको 17th कमांड रन करनी है जो कि हमारी pwd और इस कमांड के बाद जो आपको यहाप एडर्स दिखाए देरा है आपको यह एडर्स कॉपी करना है इसके बाद हमारी आती है 19th कमांड जो कि है sorry 18th कमांड और यह कमांड आपको यहाप रन करनी है इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी 19th command run करनी है जो कि यह cd मैं आपको दिखाए देता हूँ यह हमारी 19th command है cd.sd.gard.s.youtube तो हमने जो folder create कर रहा था हम उस folder के अदर remove home base command के use करके हम यहाँ पे अपने उस folder के अदर आ चुके है इसके बाद आपको हमने वहाँ पे जो credentials जो json file रखी थी है हम उस file को copy करके अपनी repo के अंदर डालेंगे 20th command यूज करके आपको यह 20th command यूज करनी है और जो copied address लिखा हुआ था आपको उस copied address की जगा यह जो हमने pwd के बाद जो address आया यह address आपको copy करना है और यहाँ पे enter कर देना है और आपको enter कर देना है तो हमारी जो file है copy हो जाएगी हमारी repository के अंदर इसके बाद हम अपनी run करते है 21th command यह आपको दो बार run करनी है cd space dot dot और enter करते हैं अगेन आपको यही करना है इसके बाद हमारे 22th command है pip install तो हमें आपनी requirements install कर लेते हैं आपने आपने command run कर दी और मैंने यह पहले से requirements install करी हुई है तो मिरे को time नहीं लगएगा आपके में थोड़ा सा time लग सकता है तो मेरी आप एक पूरी हो चुकी है command इसके बाद हमारी 23rd command है python 3 dlist dot py यह command आपको अभी रन नी करने है मैंने यहां पर वीडियो में गलती से यहां पर रन कर दिया आपको पहले अपने और लीपो की डारेक्टरी में मूव करना है आपको यहां पर cd slash such x command से याँ एंटर हो रहा है उसके अदर तो मैं यहां पर एंटर हो चुका हूँ इसके बाद अब आपको यहां पर वो कमांड रेंड करना है python 3 dlist dot py और यहां पर आपको a select करना है और एंटर कर देना है इसके बाद आपको अगेन अपर एंटर प्रेस करना है इसके बाद आपको यहां पर list of maths में जो दिखाई दे रहा है जी ड्रैब doubleUT space drive आपको exactly यहां पर एंटर करना है मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ जी ड्राइब डबल डॉट स्पेस ड्राइब और एंटर कर देना है तो हमारी यह कमांड यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है इसके बाद हमारी है 24th कमांड python3 dtoken.py हम इस कमांड को कॉपी करेंगे और रन करेंगे अपनी टर्मेस अप्लिकेशन के अंदर अगर आपको यहाँ पर इस कमांड के अंदर कोई भी प्रॉब्लम या इशू आता है तो आप हमारे support group पे contact कर सकते हैं इसके बाद आपको यह URL यहाँ पर दिखाई दे रहा है से लेके offline तक आपको इस URL को कॉपी कर रहा है और अपने ब्रावजर के अंदर open करना है और अगेन आपको यहाँ पर इस URL को authorize कर रहा होगा Google account चूज करें जिसके अंदर आपने पहले process किया था और आपको यहाँ पर advance पर click करना है और फिर आपको यहाँ पर go to clone board पर यूज़ करना है इसके बाद आपको यहाँ पर continue पर click करना है और हमारे हाँ पर complete हो चुपा है हमारी command भी हाँ पर complete हो चुकी है हमारी जो token जो json file है वो create हो चुकी है इसके बाद जो 25th command है 26th command है आप यहाँ पर अभी रन कर सकते हैं अगर आप services accounts यूज़ नहीं करना चाहते services accounts यूज़ कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर 27th command को पहले रन करूँगा ताकि मैं services accounts generate कर सकूँ आपने google account के अंदर तो मैं यहाँ पर 27th command run करूँगा python 3 generate services accounts हम यहाँ पर list projects करेंगे इसके बाद अगेर आपको यह URL आया आपको इसे copy करना है से लेकर offline तक और इसे copy करके अपने browser के अंदर open करना है मैंने copy कर रही है browser के अंदर new tab में open कर दिया अगेन आपको यहाँ पर अपने वही account चूज़ करना है आपको याद रखना है कि आपको पूरी video के अंदर से एक account से process करना है आप दूसरे accounts को use ना करें वरना फिर problem आएगी और वक्त नी करेगा इसके बाद आपको यहाँ पर दियान रखना है कि आप इसे सारी permissions दें मैं इसे यहाँ पर सारी permissions दें देता हूँ इसके बाद आपको यहाँ पर continue पर click करना है हमारा authorize हो चुका है इसके बाद आपको यह termics application open करनी है आप यहाँ पर आपको source derivate करना है हमारी command अभी चल रही है और यह हमारी command पूरी हो चुकी है इसके बाद आप यहाँ पर दिसकते हैं कि मेरे account के इंदर फिलाल दो projects है इसके बाद आपको यहाँ पर अपने 28th command run करनी है इस commands को यूज करके हम services enable करेंगे अपने project के अंदर आपको यह type करना है command इसके बाद आपको यहाँ पर दिख रहा है जो project ID है आपको इस project ID को remove कर देना है मैंने हाँ पर remove कर दी इसके बाद आपको ऊपर जो अभी project आए है आपको यह copy करना है और paste कर देना है यहाँ पर इस project की ID या name जो भी आप इसे कहना चाहिए और एंटर कर देना है enabling services और है हमारी command पूरी हो चुकी है इसके बाद हमारी अगली command है 29th command जो है python generate services accounts इस command को यूज करके हम services accounts generate करेंगे अपने account के अंदर और आपको अगेन यहाँ पर project ID को replace कर देना है अपनी project ID के साथ आप यहाँ देखे कि आप एक ही project के अंदर ही सारे काम को करें आप different different projects का use ना करें और यह हमारी command आप यहाँ पर complete होने वाली है और हमारी command रूल पूरी हो चुके है हमारी service accounts generate हो चुके है इसके बाद हम अपनी services accounts की keys को download कर लेते हैं अगेन आपको यहाँ पर project ID को दी हुई है इसे replace कर देना है अपनी उसी same project ID के साथ और हमारी यहाँ पर keys download हो चुकी है इसके बाद हम आपे जो हमने पहले command skip करी थी हमारी 27th हमारी 25th command और 26th command आप इसे run कर सकते हैं अगर आप services accounts यूज ने कर सकते हैं तो आप वहीं से आपको इन commands को run करना था इस command को run करके आपने जो file यहाँ पर create करी है आपको उन्हें copy करना है और यह हमारी 26th command है आपको यहाँ पर run करना है अगर आप services accounts नहीं यूज कर रहे हैं जो कि हमारी last command है यहाँ पर 31st command cprf accounts slash sdcard slash youtube और यहाँ पर हमारा जो termax application पर काम था वो पूरा हो चुका है अब यहाँ पर आप इस termax application को close कर सकते हैं हमने अपने सारी जो file सी वो यहाँ पर create कर ली हैं आप यहाँ पर दे सकते हैं मेरे file manager के अंदर यह file जो मैंने अभी generate कर रहे हैं वो आ चुकी है अब आपको क्या करना है आपको एक एक करके यह फाइल अपने रीपो के अंदर upload करना है अब मैंने यहाँ पर स्टार्टिंग में रीपो के अंदर एक problem करई थी कि मैंने करदी थी बैंने. इस रिपो को फोक किया था, आपको फोक नहीं करना है, तो मैं आपको एक बार इसे फिर से ठीक से करके दिखा देता हूँ, मैं इस रिपो को यहाँ पर डिलीट कर दूँगा, आपको यह मिस्टेक नहीं करनी है, आपको स्टार्टिंग से ही अपनी रिपो को फोक नहीं करना ह ऐसा इसलिए करना है क्योंकि हमें अपनी इस repo के अंदर अपनी confidential files को upload करेंगे तो वो किसी और के हाथ में ना लगे इसलिए हम इस repo को import करेंगे और उसे import करके हम उसे as a private repo रखेंगे ताकि वो किसी और के हाथ में ना लगे तो again मैं यहाँ पे प्लस का साइन आपको इसके उपर क्लिक करना है और फिर आपको इहां पर इंपोर्ट रिपोजेटरी का ओप्शन देख रहा है आपको इसके बाद आपको इहां पर अपने रीपो का एहां पर इसके बाद आपको इहां पर प्राइवेट्च जुस करना है चुसके बाद आपको इंपोर्ट पर क्लिक करना आ और हमारी जो repository है यहाँ पर इंपोर्ट हो चुकी है हमारी repository अब यहाँ पर import हो चुकी है मैं अपनी repo को यहाँ पर open करूँगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी repo के side में लिखा हुआ है private तो मेरी जो repository अब यहाँ पर private है तो मैं यहाँ पर अपने यूट्यूब वाले folder के अंदर जाऊँगा तो यहाँ पर मेरी YouTube folder के अंदर आ चुका हूँ फिर सबसे पहले मैं यहाँ पर credential.json file अप्लोड करूँगा मेरी file अप्लोड हो चुकी है upload होने कबाद यहाँ आपको comment changes पर click करना है हमारी file आप यहाँ पर process हो रही है हमारी processing पर हो चुकी है इसके बाद हम अपनी अगली file को upload करेंगे तो मैं हाँ पर token.json file upload कर रहा हूँ comment changes पर अगे आपको click करना है इसके बाद हम अपनी third file को upload करेंगे जो कि हमारी drive list और फिर आपको यहाँ पर comment changes पर click करना है फिर आपको यहाँ पर create new file पर click करना है और यहाँ पर folder create करना है accounts के नाम से और आप यहाँ पर याद रखें कि आपको accounts के यहाँ पर small letter से use करने accounts डाल के आपको यहाँ पर slash type करना जाए यह folder हमारा create हो जाए इसके बाद आपको यहाँ पर high type करना है comment new file पर क्लिक कर देना है हमारी यहाँ पर folder create हो चुका है अब आपको यहाँ पर upload files पर क्लिक करना है उसके बाद जो हमारा accounts folder हमने copy किया था आपको इसे open करना है हमारा accounts folder अब इसके अंदर जो यह 100.json file है आपको इन सबको select करना है select all और इन्हें upload करना है आपने इस accounts folder के अंदर और comment changes पर हमारी यहाँ पर file हो अप्लोड होना start हो चुकी है इसे upload होने में कुछ दिर लगेगी तो हम यहाँ पर कुछ दिर wait करते है इसके बाद आपको इहाँ पर comment changes पर क्लिक करना है अब हमारी यहाँ पर file को process होने में यहाँ पर कुछ दिर minute time लगेगा आपको यहाँ पर दो minute लग सकते है हमारी यहाँ पर file processing पूरी हो चुकी है अब हमने आपने रिपो के अंदर से जितनी भी इस वीडियो में जब मैं इस वीडियो को शूट कर रहा था कि मैं फिल्मि फंडा को यूज कर रहा था जबकि वो मेरी drive नहीं थी मेरे को इसके अंदर permissions नहीं थी कोई भी चीज upload करने की मैंने इस वीडियो के इंदर बाद में fix कर रही है तो आप इसके अंदर mistake ना करें तो आपको क्या करना है गिस्ट रट के टप पे जाना है और यहाँ पे जो हमारी drive list मैंने जो भी copy की आपको इहाँ पे paste कर देनी है और आपको इहाँ पे file के इंदर नहाँ देना है drive dash list और आपको इहाँ पे small letters ही use करने है इसके बाद आपको इहाँ पे create secret guest पे click कर देना है इसके बाद आपको इहाँ पे raw पे click करना है और इसे open करना है इसके बाद आपको इसका URL कॉपी कर लेना है कॉपी करने पाद आप इसे कहीं सेव कर ले मैंसे अपने टेलीग्राम पर सेव कर लेताू हूँ इसके बाद आपको यहां पर दिखाई दे रहोगा raw आपको जो यह raw दिखाई दे रहा है आप double slash ना छोड़ दे तो मैंने आपको एक slash रखा है और आपको इसेव कर लेनी है इसके बाद हम इस टैपको इहाँ पर close कर सकते है इसके बाद आपको आपनी repo पर वापस जाना है फिर आपको इहाँ पर open करना है यह वाली file sample-env और आपको इसके पूरा text है यह पूरा as it is text copy कर लेना है copy करने के बाद अगेन आपको इहाँ पर guest.gethub open करना है guest.gethub.com टाइप करके अपने browser के अंदर फिर इसके बाद आपको इहाँ पर file content के अंदर इस जो हमने copy text हो है यहाँ पर text copy कर देना है फिर इसके बाद आपको इसे name देना है config.env आप description के अंदर इसे कुछ भी enter कर सकते हैं वैसे वो optional है मैं यहाँ पर इसलिए type करना हूँ ताकि मैंने कोई याद रहे कि मैंने guest file के इसलिए बनाई थी तो आप इहाँ पर इसके बाद इहाँ पर secret create secret guest पर click कर सकते हैं लेकिन हम पहले क्या करेंगे आप इसके अंदर सारा data फिल करेंगे तो सबसे पहले हमें अपने telegram का bot token चाहिए होगा अगर आपको नहीं पता कि आप टेलिग्राम पर bot token कैसे create कर सकते हैं तो आप आपको आपको अपने owner ID एंटर करनी है जो कि आपके टेलेग्राम की यूजर आईडी अगर आपको नहीं पता क्या आप आप आपको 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 रहें नाम के बाद जो आपको यह नंबर्स दिखाए दे रहें आईडी आपको यह वस्कॉपी कर लेनी है तो मैं यहाँ पर फिल्मी फंडा यूज कर रहा था अभी फिलाल लेकि मैं इस वीडियो का अंदर बाद में ग्रे मिरर यूज करूँगा क्योंकि फिल्मी फंडा जो है मेरी ड्राइव नहीं है मेरे को यह मिस्टेक इसलिए हुई थी क्योंकि मैं यह जो अभी बॉट है वो किसी और के लिए क्रिएट कर रहा हूँ तो मिरको उसकी ज़्यादा नॉलिज नहीं थी इसलिए मैंने हापे थोड़ी मिस्टेक कर दी जब मैंने पहली बार इस बॉट को ग्रेट कर रहा था तो मिरको ऐसे कोई एरन नहीं आए था और आपको भी यहापे कोई ऐसे एरन नहीं कर रहे है ड्राइव आईडी हमने आपपे पेस्ट कर दिया है इसके बाद आपको ऑथराइज आईडी आप क्या करें ओनर आईडी ले ले आप पर ऑथराइज आईडी सोरी और यहाँ पर ऑथराइज टेट्स के अंदर एंटर कर दें अगर आप टेलिग्राम को यूजर आईडी एंटर कर रहे है यह एक यूजर आईडी है मेरे अकाउंट की मैं इस ऑथराइज करना चाहता हूं कि यह यूजर इस आईडी को यूज कर चाता है तो आपको इसे ऐसे एंटर करना है और जब आप अगर आप किसी ग्रुप को य मैंने आप पर ID एंटर कर दिया, अब आपको यहापर एक चीज दिहान रेकर हैं, कि जब आप ग्रुप के अंदर इसे अलाव भरेंगे, तो ग्रुप के अंदर आपको Δयास यहापर पहले एंटर करना होगा, आपको यहापर दिखा दे है और यूजर ड़ाला है, मैंने डेफ्स नहीं डाला है और आप मल्टिपल आइडी जहाँ पर एंटर कर सकते हैं स्पेस देखे इसके बाद क्या करना है आपको अगर आपको नहीं पता क्या आपको मोंगो डीवी यूरल क्रियेट करना है अगर आपको नहीं पता क्या आपको मोंगो डीवी यूरल कैसे क्रियेट कर सकते हैं तो आप हमेरे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं मैंने आप मोंगो डीवी यूरल पहले से क्रियेट करा हुआ इसके बाद आपको यह पर यहाप ती antar करणा है अगर आप तीम ड्राइब यूज कर रहे हैं मैं यहापकर टीमडुरा यूज कर रहा हूं इस वीडियो के लिए तो मैं आपकर ट्रुव ट्रुट करें से अगां ड्राइब करहा 묥 जिसके बाद है विए इसके बाद आपको यहां पर index link create करना होगा अगर आपको नहीं पता कि आप index link कैसे create कर सकते हैं तो आप हमारी description ने दिए वीडियो को देख सकते हैं तो मैंने आप index link पहले से create कर रहा हुआ है मैं बस यहां पर enter कर दोंगा index link create करने के बाद आप यहां पर दियान रखें कि 0 के बाद आपको यहां पर double dot लगाना है और आप इसे ऐसे ही यहां पर close करें और आप इसके अंदर last में slash enter ना करें इसके बाद हमारी token.json url है आप इसे skip कर सकते हैं आपको जरॉट कर दिया विए इसके बाद मैंने ने लिख को पेस्ट कर दो करता है मैं यहां पर diager और यहां पर करते करो हुआ आप si है कि आपको इंवेर्टिड को और प्रांगोर करना च्वाइब करना है झालगे। app drive email के अंदर इस email को paste कर देना इसके बाद आपको यहाँ पर app drive का अपना password enter करना होगा मैं आपना password enter कर देता हूँ इसके बाद आपको यहाँ पर gd.cookies enter करनी होगी अगर आपको नहीं पता कि आप अपनी gd.cookies कैसे ले सकते हैं तो आप हमारे description में वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा आप मैं आपको एक चीज बताता हूँ आप जबी भी मेरी वीडियो देखते हैं तो आप एक बार वीडियो का description जरूर चेक करें अगर वीडियो के अंदर कोई भी error या mistake होती है तो मैं उसे description में correct कर देता हूँ अब आपको यहाँ पर एक new tab open करना है और आपको यहाँ पर search करना है gd.cookies और आपको यहाँ पर login करना है मैं आपको करके दिखा देता हूँ कि gd.cookies कैसे generate होगी आपको वीडियो की जवच नहीं है आप वैसे उस वीडियो को भी देख सकते है आपको यह अलाओ कर देना है मैं आपने gd.account के अंदर login हो चुका हूँ इसके बाद मैं आपनी हाँ पर मैं यहाँ पर जावा स्क्रिप्ट को रन करूँगा आपको यह जो जावा स्क्रिप्ट है यह हमारी उसी gd.cookies वाली वीडियो के अंदर मिलेगी तो आपको वीडियो देखनी पड़ेगी उसके description में आपको यह स्क्रिप्ट मिल जाएगी इसके बाद आपको ब्राउजर के अंदर इस script को यहाँ पर रन कर देना है और जब आप script को रन करें तो आपको एक चीज का त्यान रखना है कि वहाँ पर जावर script स्क्रिप्ट में लिखा हूँ तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ था इसके बाद आपको यहाँ पर जो copied cookie यह से paste करना है और कहीं पर save कर लेना है इसके बाद आपको क्रिप्ट यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है आपको इसे cancel कर देना है और यह जो हमारी ID बची है आपको इसे save कर लेना है यह सब मैंने अच्छे से अपनी उस जीडिट और cookies वाली वीडियो के अंदर explain करा है आप उस वीडियो को देखे और उसे process को follow करें यहाँ पर जो process था वो गलती से record हो गया तो मैंने हाँ पर अपनी जीडिट और cookies एंटर करती है इसके बाद आप इसे raw में open करें इसके बाद आपको again इसका URL कॉपी करना है जैसे हमने अपनी drive list URL कॉपी किया था और आप इसे भी कहीं पर save कर लें आपको इसके अंदर जो raw के बाद लिखा हुआ है और config से पहले जो है आपको इसे remove कर देना है हमारी commit ID हमें इसकी ज़रुद नहीं है इसके बाद आपको अपनी browser को open करना है आप इस tab को यहां पर close कर सकते हैं आप आपको क्या करना है आपको यहां पर आपको को इस website को desktop site में open करना है desktop site में open हो जाने के बाद आपको यहां पर settings में जाना है सेटिंग्स में जाने बाद आपको यहां पर धिखाई ज़ावागा सिक्रेंड, आको इसके है पूर क्लिक करके एक्शन्स में जाना है अब आया प्रह को mail आपको के, एंड़ kay name दर है एंटर करना है और as it is, ही एंटर करना है Hinoki-Email इसके बाद आपको इहां पर होकु को email account की email id एंşर करना है अगर आपको नहीं पता है । कैयार है रिपकूपे क्या करना है आप इसके अंदर कोई भी mistake ना करें या कोई भी small letter use ना करें इसके बाद API की के लिए क्या करें आप अपने hero को account में जाए account settings में जाए इसके बाद आपको scroll down करना है और आपको यहाँ पर reveal पर click करना है और यह हिरोकू app name आप यहाँ पर अपने app को name दे अब मैं आपको इसी बता था हूँ app name के अदर आपको कोई अटपटंग नाम यूज करना है जो unique हो और पहले से occupied ना हो और आप नाम के अंदर आपको आप numbers यूज कर सकते हैं और आपको इक choice का ध्यान रखना है कि आप नाम के अंदर कोई भी capital letter यूज ना करें तो मैंने आपके उल्टा सीधा नाम यहाँ पर रख लिया है इसके बाद again मैं अपनी last repository secret create करूँगा जो कि हमारी config file URL और आपको यह as it is ऐसे यह enter करना है मैं आपको बार बार यह आद दिला रहा हूँ क्योंकि आप बाद में फिर पहुच जादा mistake करते हैं इसके बाद जो आपने दूसरी अपनी फाइल बनाए थी जिसके अंदर अपने टोगन फिकल फाइल वगरा जो एंटर कर रहे थे URL वगरा वह वाली फाइल को यहाँ पर एंटर कर दूँगा और यहां पर हमारी repository secrets सयार हो चुके हैं इसके बाद क्या करना है आपको यहां पर actions पर जाना है उपर और आपको journal पर क्लिक करना है जर्णल पर आप यहां पर देख सकते हैं कि disallow actions है अभी इसके अंदर मैं क्या करूंगा इसे allow कर दोंगा allow all actions और इसके बाद इसे save कर करने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं कि टॉप पर हमें जो एक्शन टैब पहले नहीं आ रहा था आप आपको इसे action टैब में जाना है इसके बाद आपको select workflow करना है और इसके इंदर deploy to hero को चूज करना है इसके बाद आपको यहां पर run workflow करना है और run workflow कर देना है इसे हमारा जो बॉर्ट हो डिप्लॉइंग वहां स्टार्ट हो जाएगा हरोकू के ऊपर तो मैंने हापर workflow run कर दिया है अब हमारे बॉर्ट को डिप्लॉइंग में कुछ दिर टाइम लगेगा तो हमें आपको कुछ चीज दिखाते दा हूं मेरा बहुत यहां पर respond नहीं कर रहा है मैं कोई भी से command दे रहा हूं मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं ताकि मैं आपको दिखा रहा हूं कि मेरा बहुत भी वर्क नहीं कर रहा है और deploy रहुने पाद मेरा बहुत यहां पर respond करेगा वर्क भी करेग तो मेरे बहुत यहापर आप फाइंदली डिप्लए हो चुका है मेरे को इसे डिप्लोई करने में एक निट नौ सेकंड लगे आपको फिर क्या करना है आपने रोको काउंट पर जाना है और आपको अपने आप आप को ओपन करना है यहाँ पर आ चुका है इसके बाद आपको यहाँ पर second page पर जाना है और अपने इस dino को start करना है ताकि मेरा bot जो bot है वो work करना start कर दे आप इस dino को off कर सकते हैं अपने bot को बंद करने के लिए इसके बाद आपको more पर जाके view logs पर click करना है तो मैंने अब जब आप इसे deploy करेंगे तो आपको settings में जाना है reveal config पर जाना है और आपको यहाँ पर जो config dot यह वाला जो वार था हमारा जो हमने add किया था config env url आपको इसके अंदर जो हमने gist file create करी थी बाद में वो दूसरी वाली gist file यहाँ पर url उसका copy करना है और यहाँ पर इसे paste कर देना है और save changes पर click कर दे और आप एक चीज का ध्यान रखें कि आपको कोई भी variable heroku variable heroku wars से edit नहीं करना है आपको सिर्फ और सिर्फ gist file के अंदर addition करने है तो हमारा जो बाट यहाँ पर start हो चुका है अब मैं इसे start command जब दूँगा तो हमारा बाट यहाँ पर respond करेगा access granted हमारा बाट यहाँ पर successfully work कर रहा है हमें आपको दिखाता हूं कि आप इस बाट को use कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं एक बार इसे अपने group के अंदर add कर लेता हूं तो मैंने अभी यहाँ पर start command दे लेकि नहीं response नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने इसे group के अंदर add कर लेता हूं as an administrator आपको अपने बाट को group के अंदर add करना है तो मैंने अपना बाट यहाँ पर as an administrator add कर लिया है इसके बाद again मैं यहाँ पर start command run करूंगा तो हमारा बाट यहाँ पर respond कर सकता है I am alive ठीक है तो अब यह जो बाट है इस group के अंदर भी work करेगा और PM के अंदर भी work करेगा सिर्फ उनके लिए जो authorized users है PM के लिए सिर्फ PM में सिर्फ उन users के लिए work करेगा जो authorized users है अब मैं आपको दिखा देता हूं एक gd.file को clone करके आपको यहाँ पर clone command देनी है clone और gd.clone यहाँ पर run करने है हमारी processing हो रही है file और आप यहाँ पर दे सकते है कि हमारी file यहाँ पर हमारी google drive के अंदर upload हो जुकिए और हमें यहाँ यहाँ पर drive link पी मिल चुका है और उसका index link पी मिल चुका है अब मैंने जब इस index link को यहाँ पर open किया था तो मेरे को यहाँ पर एक error आ रहा था तो मेरे जो हाँ पर index link का वो create अभी work नहीं कर रहा है कि मैंने एक mistake कर दे थी आपके में यह mistake नहीं आएगी अब मैं आपको दिखा देता हूँ app drive file को copy करके clone करके आपको यहाँ पर clone command देनी है app drive को send करना है अब मेरे को यहाँ पर app drive में भी एक error आ था क्योंकि मैंने यहाँ पर जो अपना password था app drive के अंदर वो गलट डाल दिया था क्योंकि मैं यह bot दूसरे के लिए बना रहा था तो अब मेरा यहाँ पर मैंने password करेक्ट कर लिया और मेरा यहाँ पर जो था app drive यहाँ पर clone हो चुकी है आप यहाँ पर दे सकते हैं अब मैं आपको यहाँ पर अब मैं आपको एक बार edit करकर दिखा लेता हूं जैसे कि मिरको अपनी फाइल के अंदर कुछ additions करने हैं अब मैं आपको दिखा देता हूं मैंने drive list के अंदर क्या error करा था मैंने क्या कर रहता है drive list में सारी files को upload कर दिया था आपको सारी नहीं रखना है आपको सिर्फ उस file को रखना है जैसे आप use कर दें तो मैं अभी यहाँ पर gray mirror यूज करूंगा क्योंकि वही मेरी file है तो जो बाकी files है मैं यहाँ पर सारी रिमूफ कर दोंगा gray mirror के अलावा यहाँ पर जितनी भी files है उन सब को remove कर दोंगा और यहाँ पर सिर्फ gray mirror कर रखूंगा अब preview changes पर क्लिक करना है आपको यहाँ पर स्टार्टिंग में ही सिर्फ gray mirror ही रखना है मैंने यहाँ पर mistake कर दे थी आपको यह mistake नहीं करने है हमारी यहाँ पर file update हो चुकी है इसके बाद आपको यहाँ पर जो हमारी guest file थी वहाँ पर भी इसे edit कर देना है gray mirror जो हमारी drive list guest file हमने create कर दी थी उसको भी हमने आपर edit कर दिया है अब हमने हाँ पर क्योंकि अपने variables को edit किया है अपने repo को भी edit कर आया है तो हम क्या करेंगे आपने इस workflow को दुबारा run करेंगे जब भी आप अपने course के अंदर कोई एडिशन करते हैं तो आप क्या करें आपने workflow को github से दुबारा run करें और अगर आप सिर्फ guest file के अंदर कोई भी addition करते हैं तो आपको क्या करना है आपको बस अपने hiroku bot को restart करना है तो मैंने हाँ पर क्योंकि अपने guest file को भी edit किया है तो मैं हाँ पर अपने bot को एक बार restart करूँगा second page पर जाके अपने dino को off करूँगा और उसके बाद इसे on कर दूँगा confirm प्रिक कर दूँगा इससे हमारा bot जो है वो restart हो जाएगा अब मैंने जो changes थे वो सब यहां पर fix कर लिए है ठीक है और हम मैंने जब यहां पर आगेन जब मैंने workflow run करा तो हमारा यहां पर जो workflow था वह अभी in process है यहां पर यहां पर यहां से गायब हो चुका है मैं आप एक बार दुबारा अपना URL एंटर कर देता हूं आपको यह सब mistakes नहीं आएंगी यहां पर मैं अपना URL एंटर कर देता हूं और अम मेरा जो बॉट है यहां पर successfully अच्छे से वक करेगा आप यहां पर दुबारा इस command को run करूंगा clone app drive link और आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारी cloning start हो चुकी है अब मैं इस वीडियो को pause नहीं कर रहा हूं और इसी देखिए आप कितनी जल्दी हमारी file जो कॉपी हो चुकी है और यह हमारी file हो जाँ हमारी file यहां पर clone हो चुकी है अभी भी मेरको यहां पर एक index link पर error आ रहा था क्योंकि मैं index link में क्या कर रहा था कि मैंने जब index link के अंदर drive id डाली थी तो मैंने गलक drive id डाली थी मैंने filmafunda वाली डाल दी आपको एक ही डालनी है इसके बाद मैं आपको drive link copy करके दिखा देता हूं clone करके यह google drive file है जो कि हमारी clone हो चुकी है आप यहां पर देख सकते हैं और यह हमारी file clone हो चुकी है यह सारी files आपके जो आपने share drive create करीती उसके अंतर upload हो जाएंगी इसके बाद मैं आपको इस command bot के अलग command दिखा देता हूं आप यहां पर find command को use कर सकते हैं कोई भी file वगरा को अपनी google drive के अंदर search करने के लिए तो मैं यहां पर जैसे search कर लेता हूं कुछ भी मैं यहां पर hide डाल देता हूं और search करता हूं तो high words जिसको यह अंदर भी होगा वो command यहां पर copy हो जाएगी आप फिर आपको यहां पर result को open करना है आप यहां पर दे सकते हैं इसके अंदर take eyes लिखा हुआ है ना तो इसले इसने हमें इस file को suggest कर रहा है इसके बाद हमारी अगली command है जो clone command तो मैं आपको पहले ही अभी दिखा चो count कैसे आपको use करने है आप इसके अंदर sharer links को भी clone कर सकते हैं मेरे पास को sharer link नहीं था तो मैंने use नहीं किया इसके बाद आप count command को use कर सकते हैं drive की storage को count करने के लिए या किसी भी folder को size को count करने के लिए इसके बाद हमारी permissions command है इस permission command को use करके आप किसी भी अपने drive link के file को anyone कर सकते हैं और इस delete command को use करके आप किसी भी file को delete कर सकते हैं आपको बस delete command देनी है और उस file का urn enter करना है आपको permissions में भी यही करना है Permission command देनी है और drive का link enter करना है आपकी ही drive यहाँ पर delete होंगी सिर्फ आप किसी और की drive files को delete नहीं कर सकते इसके बाद आजाते हैं हम अपने authorized users पे हम मैं हाँ पे जो authorized user वाली command है इसे मैं use नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं हाँ पे सिर्फ as an authorized user खुद add हूँ मैं owner नहीं हूँ इस bot का मैंने bot आपको पहले बताया है मैंने किसी और के लिए बनाया है तो जो यहाँ पर authorized command होती है इसे ओनर ही यूज़ कर सकता है ऑफराइज यह यह और यह यान और और वाली जितने भी command से इसे ओनर यूज़ कर सकता है यह users वाली shell और पिंग यह जो command से इसे ओनर यूज़ कर सकते हैं खेर यह जो कमांज से आपके मतलब के नहीं है आप इने ना रखें कोई तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप यहाँ पे गेट कमांज है help कमांड भी ले सकते हैं अगर आपको कोई भी help चाहिए तो वैसे तो मैंने इस वीडियो के अंदर आपको वैसे ही सब कुछ explain कर दिया है को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना बोले और एक और चीज आप इस वीडियो को पूरा देखें कोई भी प्रॉब्लम साती और आप कम्प्लेंट करते हैं कि यह काम नहीं कर रहा है वह काम नहीं कर रहा है और हम में आपको एक चीज होता था कि अगर आप services accounts यूज़ कर रहे हैं तो आपको ए गूगल गुरूप create करना होगा और उस गूगल गुरूप को create करने के पाद जैसे आपने NSI 17 अगर मेरी वीडियो देखे होगी तो मैंने उसके अंदर एक Google गूगल गुरूप create करना होगा अगर आप services accounts यूज़ कर रहे हैं मैंने उसके अंदर अच्छे से explain कर रहा था मैंने उसके अंदर वीडियो के description में time stamp पे दिया है कि मैंने कहां पर service accounts create करे हैं उसके बाद मैंने Google गूगल गुरूप कहां पर create करा और कहां पर मैंने Google गूगल गुरूप का manager as a manager add कि आपने Google Drive के अंदर तो मैं आपको आपको बस वैसे ही करना है उस वीडियो का आप reference लेखते हैं ले सकते हैं अगर आप services accounts यूज़ कर रहे हैं तो हमारे आज की वीडियो में बस इतना ही हमारे चैनल को लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना ना बोलें